Hello world, Hatim Tekri. Guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Function और Method के बीच में क्या difference है। ये Function और Method के बीच का जो difference है वो बहुत ही माइनर है, लेकिन ये समझना बहुत ही ज़रूरी है। इसीलिए आज इस वीडियो में इन दोनों के बीच के difference को समझेंगे। So without wasting the time let's get started. ये सबसे पहले Function क्या होता है? Function is a set of code pack inside a block with some name. उसका मतलब कि Function क्या होता है कि लाइंस ऑफ कोड को हम एक ब्लॉक के अंदर पैक करते हैं और उस ब्लॉक का कुछ नाम देते हैं, उसको हम Function बोलते हैं, राइट। अब गाइस Method क्या है? Method is a function inside a object. मतलब कि अगर आप किसी Function को किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी के साथ लिंक करते हो या ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी को कोई Function असाइन करते हो तो उसको हम Method बोलते हैं, राइट। तो उसका मतलब कि Method को हम Function बोल सकते हैं, लेकिन Function को Method नहीं बोल सकते। चलिए गाइज इस difference को कोड के थ्रू प्रैक्टिकली समझते हैं, जिससे कि आपको ये difference क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। चलिए सबसे पहले गाइज हम Function देखते हैं कि Function किसको बोलते हैं। ओके, चलिए गाइज यहाँ पे हमने एक Function क्रिएट किया गेट डेटा करके। ओके, अब इस Function को हम कॉल करते हैं, प्रोग्राम को रन करते हैं। देखिए गाइस परफेक्टली कंसोल के अंदर गेट डेटा प्रिंट हो गया। ओके, मतलब कि ये Function परफेक्टली वर्क कर रहा है। चलिए गाइस अब Method का एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। अब गाइस हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है ओबीजे करके, राइट, और यहाँ पे हमारे पास एक प्रॉपर्टी है गेट डेटा, और इस गेट डेटा के अंदर हम एक Function असाइन करते हैं। ओके, यहाँ पे हमें एनोनिमस Function असाइन करना होता है क्योंकि ये प्रॉपर्टी के नेम से हम इस Function को एक्सेस करेंगे। चलिए गाइज अब गाइज इस Function को हम एक्सेस करते हैं। यहाँ पे मैंने कमेंट कर लिया है, यहाँ मैं लिखता हूँ इनसाइड ऑब्जेक्ट। ओके, चलिए अब इस Function को कॉल करते हैं। गाइज अब ऊपर वाले एग्जाम्पल के अंदर जहाँ पे हमने गेट डेटा Function क्रिएट किया तो वहाँ पे उस Function को हमने सिंपली गेट डेटा करके कॉल किया, मतलब कि Function के नाम से डायरेक्टली कॉल किया, राइट। अब यहाँ पे गाइज जो Function क्रिएट किया जिसको कि हम Method बोलते हैं, इस वाले केस में ये जो ऑब्जेक्ट के अंदर जो Function है उसको हम Method बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Method. ओके, तो गाइज अब इस Function को एक्सेस करने के लिए हमें ऑब्जेक्ट को यूज़ करना पड़ेगा। ऑब्जेक्ट की मदद से ही हम इस Function को कॉल कर सकते हैं। चलिए गाइज देखते हैं, obj dot get data, हमें इस ऑब्जेक्ट की मदद से ही इस Function को कॉल करना होगा। हम इस ऑब्जेक्ट के बिना इस Function को कॉल नहीं कर सकते। सो गाइज ये difference है Function और Method के अंदर कि Function को हम डायरेक्टली उसके नाम से कॉल कर देंगे और Method को हमें इस ऑब्जेक्ट की हेल्प से ही कॉल करना होगा। ओके गाइज, चलिए गाइज देखते हैं, कंट्रोल सेव। देखिए guys perfectly get data inside object print हो गया। मतलब कि Function और Method में difference ये है कि Function को हम डायरेक्टली उसके नाम से कॉल करते हैं और Method को हम ऑब्जेक्ट की मदद से कॉल करना होता है कि ऑब्जेक्ट डॉट और उसकी जो भी की है, यहाँ पे गेट डेटा है तो ऑब्जेक्ट डॉट गेट डेटा करके। ओके गाइज, सो गाइज ये difference है Function और Method के अंदर कि Function को हम डायरेक्टली उसके नाम से कॉल कर सकते हैं और ऑब्जेक्ट और, और Method को अगर कॉल करना है तो ऑब्जेक्ट की मदद से उस Method को कॉल करना होता है। और Function और Method में difference ये है कि Function को हमें किसी ऑब्जेक्ट या किसी क्लास के साथ डिफाइन नहीं करना होता है, किसी क्लास के साथ उसको लिंक नहीं करना होता है, सिंपली वो इंडिपेंडेंट एग्जीक्यूट होता है, इंडिपेंडेंट वो क्रिएट होता है, राइट। लेकिन जो Method होता है वो किसी ऑब्जेक्ट या किसी क्लास के ऊपर डिपेंडेंट होता है और हमें अगर उस, उस Method को एक्सेस करना है तो वो क्लास या ऑब्जेक्ट के इंस्टेंस के थ्रू ही हम उस Method को या उस Function को कॉल कर सकते हैं। ओके गाइज, तो Method को कॉल करना है तो हमें क्लास या ऑब्जेक्ट के इंस्टेंस के थ्रू ही कॉल करना होगा। सो गाइज यही difference है Function और Method के अंदर। Okay guys, so that's it for this video. I will see you in the next one.